अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे बहुत आसान तरीके से, बहुत ही हेल्दी तरीके से mooli ke parathe। सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म mooli ke parathe खाने को मिल जाएं तो फिर क्या बात है, और साथ में अगर ये chutney भी मिल जाए तो फिर इन पराठों का टेस्ट दोगुना हो जाता है। तो हम पराठे के साथ ही ज़बरदस्त सी chutney भी बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Mooli ke parathe बनाने का जो मेन इंग्रेडिएंट है वो मूली है। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की मूलियाँ ली हुई हैं। इनको हम छील लेंगे और ग्रेटर के मोटे वाले साइड से हमें इसको ग्रेट कर लेना है। तो इस तरह से हम दोनों ही मूलियों को छीलेंगे और ग्रेट कर कर रख लेंगे। तो इस तरह से मूलियाँ ग्रेट हो चुकी हैं। अब हमें इसमें एक टीस्पून नमक डालना है। नमक डालने से क्या होगा, जो मूली है नमक के कांटेक्ट में आकर पानी छोड़ेगी। तो नमक डालकर अच्छी तरह से मिला देंगे। मूली के जो पराठे बनते हैं ना, मूली के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, तभी वो परफेक्ट बनते हैं, वरना फिर वो फटने लगते हैं। तो अभी इसको हम पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देते हैं और जब तक मूली रेस्ट कर रही है नमक के साथ, इधर हम इसके साथ सर्व करने के लिए एक ज़बरदस्त सी chutney बना लेते हैं। इस chutney को बनाने के लिए मिक्सी के जार में एक मुट्ठी डाल देंगे हरा धनिया, तीन मैंने सूखी हुई लाल मिर्च ली है और चार हरी मिर्च ली हैं। टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च और लाल मिर्च आप रख सकते हैं। साथ में इसमें चार से पाँच लहसुन के क्लोव्स डाल देंगे और आधा से पौन चम्मच नमक डाल देंगे, या फिर टेस्ट के हिसाब से आप डाल सकते हैं। और तीन से चार टेबल स्पून पानी डालकर इसको स्मूथली ग्राइंड कर लेंगे। और इस तरह से एक बहुत ही मज़ेदार सी chutney बनकर तैयार है, जो कि मूली के जो पराठे हैं ना उसका टेस्ट दुगना कर देगी। तो अभी इसको रख देते हैं। इधर जो मूली है इसके अंदर से हमें पानी निचोड़ देना है। पाँच सात मिनट हो चुके हैं। ये देखिए अभी से मूली ने काफ़ी पानी छोड़ दिया है। तो हमें क्या करना है, इस पानी को अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। तो मैंने छन्नी के ऊपर मूली रख दी और एक कटोरे की मदद से हम इस तरह से प्रेस करेंगे, जिससे कि सारा पानी निकल जाएगा। या फिर आप हाथों को अच्छी तरह धो लें, हाथों से भी इसको आप निचोड़ सकते हैं, या फिर एक मलमल का कपड़ा ले लें, उससे भी बहुत अच्छी निचोड़ जाती है। बेस्ट तो यही है कि आप मलमल के कपड़े से इसको निचोड़ लें। तो अभी तो मैंने इसको इस तरह से निचोड़ लिया है, पानी सारा स्क्वीज़ आउट हो चुका है, सारा पानी निकल चुका है। अब ये जो पानी है ना, ये बहुत ही न्यूट्रिशियस पानी है, तो इसको फेंकेंगे नहीं, इसी पानी से हम आटा गूंद लेंगे। इसी पानी से जब आटा गूंदेंगे तो मूली के पराठों का टेस्ट और भी ज़्यादा खिल कर आता है। तो इस पानी को संभाल कर रख लेते हैं। अगर आप इस पानी का इस्तेमाल आटे में नहीं करना चाहते हैं तो फिर आप स्किप कर सकते हैं इस स्टेप को, इस पानी को आप डिस्कार्ड भी कर सकते हैं। और इधर हमारी जो मूली है इसमें से पानी अच्छी तरह स्क्वीज़ आउट हो चुका है, एकदम खिली खिली हमारी मूली है। तो अभी इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। नमक हमने पहले डाला हुआ था पानी निचोड़ने के लिए, तो बाद में टेस्ट कर लेंगे, अगर ज़रूरत महसूस होगी तो डालेंगे, वरना नहीं डालेंगे। आधा टीस्पून लाल मिर्च डाल देंगे, आधा टीस्पून डाल देंगे अमचूर का पाउडर और दो से तीन चुटकी बस थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। आधा टीस्पून डाल देंगे सफ़ेद ज़ीरा। आप चाहें तो इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं, एक चौथाई टीस्पून के करीब, लेकिन अजवाइन जो है मैं आटे में डालूंगी, तो आप चाहें तो स्टफिंग में डाल लें या फिर आटे के अंदर डाल लें। दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे फाइन चॉप करके और एक टीस्पून ग्रेट करी हुई अदरक डाल देंगे।
साथ में हरे धनिए के पत्ते डाल देंगे। अगर आपके पास मूली के पत्ते हैं तो दो टेबल स्पून के करीब बारीक चॉप करके मूली के पत्ते भी इसमें डाल लीजिएगा। अब अच्छी तरह से मिला देंगे। नमक इस टाइम टेस्ट कर लेंगे, अगर ज़रूरत महसूस होगी तो ऐड कर लेंगे। और दो टेबल स्पून इसमें डाल देंगे बाइंडिंग के लिए बेसन। तो यहाँ पर मैं बेसन यूज़ कर रही हूँ, सौंधा टेस्ट आता है, ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन आप चाहें तो गेहूँ का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये डालना ज़रूरी है, इसको डालना भूलिएगा नहीं। बेसन यूज़ कर लीजिएगा या फिर गेहूँ का आटा यूज़ कर लीजिएगा। स्टफिंग तैयार हो गई है, साइड में रख देते हैं, आटा गूंद लेते हैं। तो दो कप गेहूँ का आटा लिया हुआ है मैंने और इसमें हमने जो अजवाइन ली थी वो डाल देंगे। अजवाइन मैं आटे में डाल रही हूँ, आप चाहें तो मूली की स्टफिंग में डाल सकते हैं। आधा टीस्पून से भी कम नमक डालेंगे क्योंकि जो हम पानी यूज़ कर रहे हैं उसमें भी नमक है, जो हम मूली का पानी यूज़ कर रहे हैं। एक टेबल स्पून तेल डाल देंगे, पराठे क्रिस्पी बनते हैं इससे। अब ये मूली का पानी है, ऑलरेडी इसमें नमक है थोड़ा सा, तो इसी पानी से हम इसको गूंद लेते हैं। ये थ्री बाय फोर कप के करीब पानी है। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक सेमी सॉफ्ट आटा गूंदेंगे। अगर आपको ज़रूरत महसूस होती है तो आप नॉर्मल पानी का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपका मूली का पानी कम पड़ जाता है तो। तो यहाँ पर अच्छी तरह से पंच लगाकर हमें आटे को गूंद लेना है। ऊपर थोड़ा सा तेल अप्लाई कर देंगे और इसको 20 से 25 मिनट के लिए रेस्टिंग के लिए छोड़ देंगे। 20-25 मिनट के बाद अब हमें इसके पेड़े बना लेने हैं। जितना हमारा आटा है इसमें हमारे छः से सात पेड़े बनकर तैयार हो जाएंगे। जो मूली की स्टफिंग है उसको भी छः से सात हिस्सों में डिवाइड कर लीजिएगा। अब आपको लेना है एक एक पेड़ा और पूरी जितना इसको बेल लेना है। और इसके बीच में दो टेबल स्पून के करीब रखनी है हमें मूली की स्टफिंग। दो से तीन टेबल स्पून आप रख सकते हैं। और इस तरह से इसको फोल्ड कर देना है। अच्छी तरह से इसको सील कर देंगे जिससे कि जो स्टफिंग है वो बाहर ना आए। और अब इसमें सूखा हुआ आटा लगाकर इसको हाथों से थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और अब हमें इसको बेल लेना है। तो चारों तरफ बराबर सा प्रेशर लगाएंगे, सिर्फ बीच में आपको प्रेशर नहीं लगाना है, किनारों पर भी लगाना है और इसको बराबर सा बेल लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको बेल लिया है। अगर आपको ये तरीका मुश्किल लगता है तो मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। एक पेड़ा लीजिएगा नॉर्मल साइज़ का और उसको दो हिस्सों में डिवाइड करके पूरी नुमा बेल लीजिएगा इस तरह से। अब बीच में आपको स्टफिंग रखनी है और इस तरह से इसको स्प्रेड कर देना है। बिल्कुल किनारे तक नहीं लाना है, थोड़ी सी जगह छोड़नी है क्योंकि किनारों से हमें इसको चिपकाना है। दूसरी पूरी नुमा हमारा जो पेड़ा है उसको इस, इसके ऊपर रखकर अच्छी तरह से इसको हमें सील कर देना है। खूब अच्छे से प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि ये खुले नहीं, एकदम अच्छे से चिपका दीजिएगा। पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही चिपक जाता है। अब थोड़ा सा इसमें सूखा हुआ आटा लगाकर इसको बेल लीजिएगा। पर्सनली जो मुझे तरीका आसान लगता है, मुझे यही वाला तरीका आसान लगता है। इससे जो पराठे होते हैं ना एकदम इक्वल बिल जाते हैं, चारों तरफ से एकदम बराबर से बिलते हैं। लेकिन आपको जो भी आसान लगता है, जो भी पसंद है, उस तरीके से आप इसके पराठे बना सकते हैं। अब हमें मीडियम फ्लेम पर तवे को गर्म करना है और इसके ऊपर हमें अपना जो बिला हुआ पराठा है ये डाल देना है।
पंद्रह से बीस सेकंड के बाद इसके साइड को टर्न करना है और दोनों तरफ से हमें पराठों को थोड़ा सा कच्चा पक्का सेक लेना है। इस तरह से फ़ौरन ही इसके ऊपर तेल नहीं लगाएंगे, थोड़ा सा जब ये कच्चा पक्का सेक जाएगा तब हम इसके ऊपर तेल या फिर देसी घी स्प्रेड कर देंगे। जो भी आपकी प्रेफरेंस हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। देसी घी में बेस्ट टेस्ट आता है पराठों का। अब मीडियम फ्लेम पर हमें पराठों को सेक लेना है। हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए इसको सेकेंगे जिससे कि एकदम क्रिस्पी पराठे बनकर तैयार होंगे। आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त एकदम फूले फूले हमारे mooli ke parathe बनकर तैयार हो रहे हैं। बहुत बहुत टेस्टी ये पराठे बनकर तैयार होते हैं। आजकल मूली का सीज़न है तो ये पराठे आप ज़रूर बनाएं और मेरे तरीके से बनाएं, आपको ये बहुत पसंद आने वाले हैं। और साथ में जो chutney बनाई है उसको बनाना मत भूलिएगा। उस chutney के साथ ये जो mooli ke parathe हैं ना, इनका टेस्ट दुगना हो जाता है। और इस तरह से सारे ही पराठों को मैंने सेक लिया है और इस तरह हमारे बहुत ज़बरदस्त mooli ke parathe बनकर तैयार हैं। ऊपर से आप इसमें थोड़ा सा बटर डाल लें जिससे कि इनका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप भी ट्राई करें mooli ke parathe की इस ज़बरदस्त सी रेसिपी को, क्योंकि मुझे यकीन है ये पराठे आपको बहुत अच्छे लगने वाले हैं और बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही बेहतरीन पराठे बनकर तैयार होते हैं। एकदम सॉफ्ट भी होते हैं और बहुत मज़े के होते हैं। बस आपको गर्मा गर्म इनको सर्व करना है, ठंडा करके सर्व मत कीजिएगा। और अगर मुमकिन हो तो ऊपर से थोड़ा सा बटर ज़रूर डाल लीजिएगा, टेस्ट में चार चांद लग जाते हैं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।